Real estate से जुड़ी हर खबर जानने के लिए देखते रहिए REDBOX TV। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और तमाम तर लेटेस्ट अपडेट्स हासिल करने के लिए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। ट्विटर के मुताबिक इमरान खान एक अहम हाउसिंग स्कीम की तामीरात के हवाले से ऐलान करने जा रहे थे, फिर क्या हुआ आइए देखते हैं। Abul Qasim builders and developers पेश करते हैं AQ super market. Crescent 18 Imtiaz super market के सामने बनने वाला एक आलीशान मंसूबा, जहां शॉप्स की बुकिंग महज 6 लाख से स्टार्ट है। मजीद तफसीलात के लिए नीचे दिए गए नंबर्स पे राब्ता करें। इमरान खान आज अजीम हाउसिंग तामीराती स्कीम का ऐलान करने जा रहे हैं। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार बैंक हाउसिंग फाइनेंस का आगाज करेंगे। तमाम बैंक अपने कैपिटल का 5% शरह सूद से भी कम पर छोटे घरों की तामीर के लिए जारी करेंगे। सैकड़ों अरब रुपए घर की तामीरात के लिए दस्तयाब होंगे। हाउसिंग स्कीम के तहत तामीर के लिए हर घर को 3 लाख रुपए सब्सिडी मिलेगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान में शोबा तामीरात को मुतअद्दिद मसाइल का सामना रहा। इन मसाइल को दूर करने के लिए कौमी राब्ता कमेटी बनाई है, जिसमें तमाम सूबों को मुशावरत शामिल है। तामीराती और तरक्की से मुतालिक कौमी राब्ता कमेटी के इजलास के बाद इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर आज़म खान ने कहा कि कोरोना वायरस के बायस दुनिया को मुआशी बहरान का सामना है, जिससे निमटने के लिए मुताल्लिका ममालिक मुख्तलिफ हिकमत अमली अपना रहे हैं और हमने फैसला किया है कि शोबा तामीरात के ज़रिए अपनी मुआशी सरगर्मियों को फ़आल करें। इन्होंने कहा है कि मईशत का मसला सिर्फ पाकिस्तान को नहीं बल्कि पूरी दुनिया का मसला है और शोबा तामीरात के फ़आल होने से लोगों को रोज़गार मिलेगा तो गुर्बत से निकलने में मदद भी मिलेगी। इन्होंने वाज़ेह किया कि मज़कूरा कमेटी नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के साथ मजमूई तौर पर शोबा तामीरात को दरपेश मसाइल का जायज़ा लेकर उन्हें दूर करेगी। उनका कहना था कि इससे कबल पाकिस्तान में ऐसा कोई काम नहीं हुआ, इसलिए नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के आगाज़ में गैर मामूली मुश्किलात का सामना करना पड़ा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बताया कि हुकूमत ने नया हाउसिंग स्कीम के लिए 30 अरब रुपए की सब्सिडी दी है, यानी हाउसिंग स्कीम के तहत पहले 1 लाख मकानात को फी कस 3 लाख रुपए की सब्सिडी दी जाएगी। इन्होंने कहा कि जो लोग 5 मरले के घर की तामीरात के लिए बैंक से कर्जा लेंगे उन्हें 5% जबकि 10 मरले के घर के लिए कर्जा लेने वालों को 7% सूद देना पड़ेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि तामीराती सनअत से वाबस्ता अफराद के लिए वेबसाइट मुतारिफ कराई है, जहां उन्हें घर बैठे तमाम सहूलियात दस्तयाब होंगी। इन्होंने कहा कि नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम में बहुत रुकावटें आईं, दुनिया में सबसे ज़्यादा बैंक घरों के लिए कर्जा देते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम का मकसद है कि गरीब तबका घर बना सकें। तो नाज़रीन, ये थी हाउसिंग स्कीम की तामीरात के हवाले से एक तफसील शुदा अपडेट। मज़ीद जानने के लिए देखते रहिए REDBOX TV।